कि अलो फ्रेंट्स नाशकार आदाब स्रियाकाल एमा अडिबल लाइव बताओ यार कि आप लोग मुझे देख सुन समझ पा रहे हूं कि ओके लेट में जिस्क्विक्ली चेक कि आजा विड़ा लाइब स्क्रीम येस आई तिंग विया लाइव अवाज दिख रहा है सबको आवाज भी आ रहा है जब दस उमंग ईशा भावना सार्थक तन देर इस क्रिश कैसे हो यतार्थ नमन कैसे आप लोग तबरे इस विरे भाई कैसे अभिशेक सरोज वेलकम तो देक्लास और दिर इस अभी शेक हो गया विवेक विवेक बाई कैसे हो वेग्णर आ रहे है अभी हीरलाई कैसे विटा भावना वेलकम तो दे क्लास जबर्दस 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 सभी लोगा स्वागत है दोस्तों मैं आपको एक बात बता दू आप तो आप दोड़ा ध्यान रखिये कुछ अमेंडमेंट्स अभी आई थी नवेंबर 21 के आर्टीपी में कुछ सिए इंटर मिजेट के नवेंबर 21 आर्टीपी में अमेंडमेंट्स आई थी तरह आप एक बार चेक आउट कर लो मैं आपको दिखाता हूं ठीक है और अभी जो मोडिूल हम लोग पढ़ रहे हैं हम जो मॉडिूल अभी पढ़ रहे हैं वह पहले देखा चाहे तो 30th अपरिल तक के उसमें अमेंडमेंट्स थे 30th अपरिल तक के ठीक है तभी यह मौड्यूल जो है यह नवेंबर 20 के एक्जाम के लिए करेक्ट था लेकिन उसके बाद यानि कि एक मिनट ऑक्टोबर 20 में यह मौडूल बनाऊ है प्रिंट किया ऑक्टोबर 20 का इसका मौडूल का प्रिंट था पिर October 20 के बात यानि कि एक अगर आप ध्यान से देखेंगे तो एक एप्रिल से November तक के amendments जो की applicable होते थे July के exam के लिए वो इसमें किये हुए नहीं थे तो अभी क्या हुआ एक RTP issue किया देखो मैं आपको बताता हूं यह देखो October 20 इडिशन सारी चीज़ें यहां पर मेंचन है यह जो आटीप आप देखे रहां ना विटा यह आटीप नवेंबर 21 के एक्जाम के लिए नवेंबर 21 जो की exam कब होने वाली है December में वाली है तो जो October 2020 का यह एडिशन है इसमें 31st of October 2020 तक के जो अमेंडमेंट्स थे वो सारे कवर किये गए थे यानि कि मैं आपको बता दू यहां पर यानि कि एक्जाम कब है नवेंबर 21 में तो इसके बाद भी इसके बाद भी बहुत सारे अमेंडमेंट्स बाकी थे तो फिर आया रटीपी फिर आया रटीपी जिसमें एक नवेंबर 2020 तक के अमेंडमेंट्स दिये गए ठीक है मैंने अभी जो मैं नोट्स आपको दिया है फॉर्स चैप्टर का उसमें एक दो छोटटे इसमें अपको जिस् тебя पड़ाँया उस में और जो बात के जो अमेंडमेंट देने की एक नवेंबर 2020 से तो लेके 31st अपरिल ने सॉरी 38 अपरिल 38 अपरिल 21 यहां तक भी अमेंडमेंट आपको इंक्लूड करके मिलने वाली है इस नोट के अंदर और यह कप के लिए एक्जाम्ट यह अपलीकेबल होता है पिटा इनकी जो नोट में आपको देने वाला वह बतलब बाइडिपॉर्ट नवेंबर 21 की एक्जाम्ट के लिए अपलीकेबल है वर आपका एक्जाम कब है आपका आप लोगों का इक्जाम आएगा मेड 22 में यह और छे मैने बाद इसका मतलब एक मई कि 2021 से लेके फिर माई जून जुलाई और सेप्टेंबर ऑक्टोबर ठीक है फिर से वह यह ऑक्टोबर अभी अभी देखुआ एक मिल्टा हाँ बराद ऑक्टोबर तक आएगा 31st of October 2021 यहां तक के जो अमेंडमेंट है यह आपको आएंगे आटीबी में 22 में यह का आएंगे जो आपके अटेम के लिए जब आटीबी प्रिंट होगा ना उसके अंदर यह अमेंडमेंट रहेंगे एक माई 2021 से ऑक्टोबर 2021 तक के और आपको माई 2022 के एक्जाम में एक्टीबल रहेंगे लेकिन यह अमेंडमेंट अभी कब आने वाले आटीपी जब आएगी माई 22 के तब आने वाले अभी अपने पास आने वाले हैं नहीं तो हमारी books यहीं तक रहेगी, मैं जो module आपको देने वाला हूँ, यहां तक रहेगा, लेकिन जो भी RTP के amendments आएंगे, जो May 22 के RTP के amendments आएंगे, यह मैं free of cost upload करने वाला हूँ, इसी YouTube चैनल पर, यहने कि अगर आप टेक्निकली देखेंगे, तो जो बच्चे के class आगे भी decide करते उनके लिए है, दो मिनिट लगा है, फिर मैं पढ़ाना start कर रहा हूँ, जो बच्चे class अभी ले रहे है, आभी आपको समझना चाहिए, कि जो notes आपको मिल रहे है, यह November 21 के attempts तक fully amended रहेगी, लेकिन 1 माई 2021 से 31st October 2021 तक के जो सारे amendments रहेंगे, यह आपको May 22 में applicable है, यह RTP में आते है May 22 के, यह आपको अपने आप से करने पड़ेंगे, बट इसके लिए भी आपको YouTube पे वीडियो देकर मैं help कर दूँगा, और यह मैं अकेला नहीं सारी टीचेस इसी दरह से करवाते है, ठीक है? करेक्ट, ओके, यह अभी मैंने क्लियर कर देने, notes के चलते, आपको notes के related कोई doubt अब आपको नहीं रहे, अभी जो amendment एक छोटी section to class 52 में, section to class 52 में आईए, जल्दी साइए section to class 52 में, यहाँ परेव class 52 इसमें listed company यह दिखरा आपको देको इस तरह से, अब इसको थोड़ा सा अमेंड किया है, रुको मैं आपको बताता हूँ, इसको मैंने थोड़ा अमेंड किया है, यह नवेंबर 21 के साब से, वह आप देख लोग क्या है, यह देखो, listed company बहुत जादा change हो गया, वह पहले मैं आपको बता देता हूँ, दिखरा है कि आपको मैं क्या बोर रहा हूँ, आपने जो पढ़ा है, और मैं जो पढ़ा रहा हूँ, उसमें different समझ में आया है, कि आपको, यह आपकी books में दिखरा होगा आपको, अब इतना आप लिक नहीं सकते हैं, आपके books में आपको भी यह नजर आ रहा होगा, जो आपने print out निकाली है, यह notes बेटा group में मिलेंगे, group का link description में दिया है, यह आपको नजर आ रही है, 52 बराबर आपके book में, आपको यह नजर आ रहा है, यह amend हो चुका है बेटा, यहाँ आईए, पहले मैं आपको amendment पढ़ाता हूँ, और amended soft copy में आपको कल, आज रात में या कल upload कर दूँगा, amended soft copy में आपके group में upload कर दूँगा, ठीक है, तो listed company, means a company which has any of its securities, listed on any recognized stock exchange, पहले सिक इतना ही था, बस, means a company which any of its securities listed on recognized stock exchange, मैंने आपको पढ़ाते वग, इस पर effort भी नहीं मैंने का कि, ओके listed company था, समझ के, any of the securities listed on stock exchange, ये listed company, but मैंने आपको एक homebook दिया था, मैं आपको homebook दिया था, कि बताईए, क्या एक private limited company list हो सकती है, कितने लोगों ने किया, ये homework, क्याना private limited company get listed, कितने लोगों ने किया, ये, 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 बताई, कितने लोगों ने ये actually किया, can a private limited company get listed, आपको यहाँ पर पता चलोगा कि, that securities can be listed by a private company, पता चलो आपको, that a private company can list its, that securities and that way it can become listed, तो ये actual में होने लगा, फिर private companies भी listed होने लगी, इसलिए listed company के definition में amendment ला लिया, अब ध्यान से पढ़ो, अभी अगर आपको समझ गया, अगर आपको अभी समझ गया, तो समझ गया, बना नहीं समझेगा, ठीक है, पहले मैं आपको बता दू कि, कैसे एक private company list होती है, प्राइवेट कमपनी चाहे तो अपने debt securities list कर सकती है, debt security list करने के लिए आपको सेधी issue of, issue and listing of debt securities regulation 2008 फॉलो करना पड़ेगा, जिसमे एक private company को भी allow किया है, कि भाई, आप अपने debt securities place कर सकते हैं, आप उसको upload कर सकते हैं, आप उसको private placement कर सकते हैं, और आप उसको list कर सकते हैं, पहंदा ये हो गया, कि अगर आप securities का मतलब जाने, अगर आप listed company का definition पोलें, तो उसमें लिखा था, any of its securities, और securities का जब मैं definition पढ़ता हूं, जब मैं securities का definition को फढ़ता हूं, तो debt securities also security है, यहने कि एक private company listed बन जाती है, और बच्चों की दिमाग confused हो जाते हैं, कि सर ये private company कैसे security list हो गई, बेटा क्यूंकि private company ने अपना debt security से भी issue and listing of debt security regulation 2008 फॉलो करके upload कर दिया, तो पंगा ये होने लगा कि ये private company ने अपने debt securities को listed करवाया, उस वज़े से private companies को भी अब हम, private companies को भी अब हम listed company बोलने लग गए, और यहाँ पे सब लोगों के दिमाग में confusion आ गया, in fact मैं आपको बता दूँ जब मैं ये पढ़ाता था, मुझे teachers के call आते थे, renowned renowned teachers बड़े बड़े teachers और मैंने ये foundation level पर पढ़ाया बच्चों को, मुझे बड़े बड़े renowned teachers के message आते थे call आते थे, सर आप ये क्या बोल रहे हो private company listed नहीं हो सकती, मैंने का सर ऐसा नहीं है, आप ये listing पढ़िए, आपको समझ में आ जागे कैसे list होती है, और अब ये ज़्यादा ज़्यादा लोगों को समझ में आने लगा कि ये प्राइवेट कंपनी के लोल सुगे लिस्टेड, इसके आगे एक प्रोविजो एड किया गया, ये पूरा नियू है इसके नीचे का जित्ता भी आप पड़ोगे पूरा amended है, ये नोट्स आपको मिल जाएगी, provided that such class of companies which are listed or intend to list such class of securities as may be prescribed in consultation with SEBI, Securities and Exchange Board of India shall not be considered as listed company, और बोल रहे कि हम particular कुछ class of companies के बारे में बताएंगे, जो अगर अपने कुछ particular securities जो हम आपको बताएंगे, अगर वो list करती है, या it gets to intend to list those securities, तो भी आप उसको listed company नहीं कहेंगे, ये section में add किया गया बढ़ा, ये लोकसभा, राज्यसभा, और president and then official gadget से ये पैरा add हो गया in the act, फिर इन्होंने start किया rules बनाना, ये पूरे के पूरे rules नहीं है, newly introduced, ये पूरे rules new है, देखो rules क्या बोलता है, विए बनाना प्रस लिएरी मुझन को नहीं है, विएभ गया पूरे गयार, ये ये minor लिएष और टी है, सबसे पहला, बडोलते बनानामि placement basis अब आप लोग को confusion हो रहा होगा सबसे पहले तो आपको नहीं समझ रहा कि है यह non-convertible क्या है फिर समझ रहा है प्राइवेट प्लेश्मेंट क्या है प्राइवेट प्लेश्मेंट क्या है तो आज एक बात अपने बुक्स में लिट दो कि रिमाइंड मी to teach this again after this chapter मैं आपको बता दू नहीं तो बाद में क्योंकि आप confused होंगे इसलिए मैं आपको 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 बता रहा हूँ रुको रिमाइंड में to teach this again after prospectus and allotment of securities इसके बाद चैप्टर नमबर थी के वक्त आप मुझे याद दिलाना कि सर यह आप दबल पराने वाले थे अब देखो मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ वाट इस दिस क्या हूँ इसको प्राइवेट प्लेस्मेंट अगर एक कमपनी जनरल पब्लिक को इसको प्राइवेट प्लेस्मेंट कहते हैं यह मैं आपको पढ़ाने वाला हूँ चैप्टर नमबर थी में और जब मैं चैप्टर नमबर थी में यह पढ़ाओंगा तब मुझे एक बार याद दिलाना कि कि मैं दुबारा आपको पूरा एक्स्प्लेन करूँ अगर आप एक प्राइवेट कंपनी एक पब्लिक कंपनियों से एक्जांपल मैं बात करता हूं एबीसी लिमिटेड ये पब्लिक कंपनी अब क्या किया इसने अपने इक्वीडिटी शेर्स प्लस नॉन कंवर्टीबल डिबेंचर्स ये दोनों लिस्ट किये मुझे रधा है क्या एबीसी लिमिटेड को आप पॉब्लिक लिस्टेड कंपनी कहेंगे ये नहीं कहेंगे जल्दी बोलो क्या ये लिस्टेड कंपनी मानी जाएगी या नहीं प्राइवेट प्लेस्मेंट में डीटेल में पढ़ाने वाला हो अभी मैं आपको सिफिक हिंग दे रहा हूं कि प्राइवेट प्लेस्मेंट मतलब क्या एबीसी लिमिटेड ने अपने एक्विटी शेर और नॉन कंवर्टिबल डिवेंचर्स दिखा दू है ना नॉन कंवर है कि not to be considered or listed तो पता ही इसको listed मानेंगे या नहीं मानेंगे will it be a listed company or not the answer is yes but not because of this the answer is yes because they have also listed their equiditions यहां पहला line देखो क्या लिखा है public company which have not listed their equiditions but have listed their non-convertible यह नहीं कि अगर abc limited ने इक्विटी शेर इश्यू नहीं किये होते इक्विटी शेर इश्यू नहीं किये होते केवल केवल non-convertible डिवेंचर प्राइवेट प्लेस्मेंट में दिये होते दा answer would have been not a listed company एक public company जिसके non-convertible डिवेंचर लिस्टेड है फिर भी आप उसको not a listed company कहेंगे क्या यह आपको समझ में आया कि आपको समझ में आया हा या ना अब वही तो पर ट्रीकी कोश्चन था वेटा आप लोग फसे नहीं अब आप लोग स्मार्ट हो गए पर ट्रीक करने की कोशिच कर रहा था आप लोग फसे ही नहीं बड़े स्मार्ट होते जा रहे हो समझ में आ गया ठीक है एक और को नौन अकनवेतिवल रिडेमेबल प्रेफेरेंचेर्स इसूड ऑं प्रेफेरेंचेर्स इसुखा रहे दोन हमें आप लोग चैयरे था यूडिरेमेबल之前 हैड़ेसे क्वा अर गर का्स्टेक्टतै और इसके अलावा उनकी कोई और सेकुरिटी लिस्टेट नहीं है फिर से असपर न्यू अमेंडमेंट असपर दे रून्स इस विल नॉट बी अलिस्टेट कमपणी नॉट अलिस्टेट कमपणी इसने अपने नॉन कंवर्टिबल रिडिमेबल प्रिफरेंश इशु किये और इक्विटीश इशु नहीं किये थर्ड केस से फर एग्जामपल एबीसी लिमिटेड ने दो तक के सेकुरिटीज लिस्ट किये ठीक है पहला नॉन कंवर्टिबल डिवेंचर और दूसरा नॉन कंवर्टिबल प्रिफरेंश इश्यर एक सेगना लॉन कंवर्टिबल प्रिफरेंश चेर क्यां और यह दोनों उन्होंने प्राइबेट प्लेस्मेंट से किये अब आप इनको या आप इनको अनलिस्टेड कंपनी बोलेंगे अगेरन आंसर इस नॉन नॉन लिस्टेड का यहां पर बोट का भी ऑप्शन एक बोट कैटेगरीज वन एंट वापस से से पर एक्जामपल एबी सी लिमिटेड इन्हों ने नौन कनवर्टिबल प्रिफरेंज शेर कैपिटल इसु किया है जनरल पब्लिक को कि यहां इसके अलाव इनके कोई और शेर नहीं है आप एबी सी लीमिटेड को लिस्टेड कमपनी कहेंगे मैं कि यहां आप कूर करता हुए एक्स्प्लीन करता और मैं सारे सेटेशन कभर करूंगा आपको समझ में आ जाए रुको पहले आप आंसर दो कि इशा मैं सब समझाओंगा दोंट वारी क्या भी लिस्टेट हो गई सर ये लिस्टेट कंपनी हो गई कैसे लिस्टेट कंपनी हो गई बिकोज सर इसने प्राइवेट प्लेस्मेंट से नहीं जनरल पबलिक को दिया है प्राइवेट प्लेस्मेंट से नहीं है जनरल पबलिक हो दिया है घ्रेक है फिर लेते है ए बिसी प्राइवेट लिमिटेड इसने अपने शेर इशू किया ए उसके अलावा फिल होतु मैं बेसिकेली इक काम करता हूं कि मैं काम करता हूं ठीक है मैं चार्ट बनाने की कोशिश करता हूं दो मिनिट दो नशाट बनाने की कोशिश कर रहा हूं यह कमपणी तक है इक्विटी चेयorse पिर नॉन कन्वर्टिबल इवेंचर्स फिर नॉन कन्वर्टिबल प्रिफ्रेंच शेयर क्यापितल और स्टेटस अब एक एक करके हम थोड़ा सा इसको भरते हैं सबसे पहले पब्लिक कमपनी ठीक है इकए इक विटी करें शेयरं इक विधि शेयर सेननन इस है नन ऐतिक है नॉन कन्वर्टिबल डिमेंचर और एक एक मिनिट कि यह प्राइवेट प्लेश्मेंट से राइवेट और यह जनररल अच्छा एक काम करते है पहले इसको भी प्राइब प्राइब प्रेस्मेंट यह भी प्राइब प्रेस्मेंट बताओ what will be the status अभी सारे क्लियर हो जाएंगे अपने विल इस वी काल आज लिस्टेड कंपनी और अन लिस्टेड कंपनी चल। और इकविटी शेर इशु नहीं किया है नॉन कले लिए चुक्या और नन कलेटिबिट्ध लिए चेर इशू किया है हाँ लिखो है बाटाल जल्देल लिखो अपने बुक्स में बना लो नेक्स्ट पब्लिक कंपनी है तो इक विटी शेर्स फिर से नन पिर नॉन गुटिबल डिमेंचर प्राइवेट प्लेस्मेंट से दिया है तो अनुटिबल नॉन कंवर्टिबल प्रिफ्रेंचर यह पब्लीक को दिया हुआ है अब बनु ड्प्र-टरो इंड ट्रियों और कि अब रिख ट्रियों कि This will be क्वे में। तूछल थे नन is कि ये पब्लीक से दिया haird time ये प्रैवेट व्लेस्मेट चे니다 एंसर विल बी ली स्ठेड है कि है फ्रोरे पृRET से है यह सैंहा है सुक्ति कर दो लो एक इस है रावेट या कि या या का व्लेस्मेंट से दिया यह भी private placement से दिया कि इनकल कि इसको यास कर दो यह पबलिक करदो यह प्राइबेट प्लेशमेंट कर दो answer we'll be legal कि इसको यह कर दो इसको पपक्लीक इसको भी पब्लीक कर दो और इसको भी पबलिक कर दो तिल दा आंसर इस अब आपको देखो समझ में आने लएगा दीरे दीरे चलो को कर दो तो इसको कर दो नो ठीक है और इसको भी कर दो नहीं आई दिंग यह नो वाला कवर हो गया है राइट प्रेस्वन टॉब्लिक यह न आप चाहिए तु सको देखलो इस दोनों में से कुई भी एक पब्ली को गा विदे आइढिक यह अभी weave6 में comprehensively सरे कवर हो जात है Pablo company के बढ़ देख लो यह चार्ट इसमें पब्ली कम्मपनी के सब कुछ कवर हो जाते हैं देख लो एक पर पब्लिक कम्पनी पूरा कवर हो जाता है इसमें समझाए सबको मतलब ऐसी पब्लिक कम्पनी जिन्होंने अपने एक्विटी शेर्ष लिस्ट नहीं किये और नॉन कनवर्टिबल डिवेंचर और नॉन कनवर्टिबल रिडिमेबल प्रिफरेंचर या दोनो प्राइवेट प्लेस्मेंट से अगर इशू किये तब आप लिस्टेड कम्पनी नहीं खहला होगे मतलब आपके शेर्ष में नन चाहिए और दोनों जगा प्राइवेट प्लेस्मेंट या दोनों में से एक जगा प्राइवेट प्लेस्मेंट अगर है दोनों जगा प्राइवेट प्लिस्मेंट चे तो ही अनलिस्टेड आए गए दोनों में से एक जगा पर पब्लीक आ गया तो आप लिस्टेड बन जाते हो ठीक है सारे सिट्वेशन कवर हो गए समझ भी आ गया अब मुझे बता यह वाए नान कौनां अगर यहाँ पे नान कनवर्टिब अगर आप issue कर रहे हो, तो आप listed company हो, convertible अगर आप issue कर रहे हो, तो आप listed company हो, अगर आप convertible issue नहीं कर रहे हो, तो आप unlisted हो सकते हो, why is this differentiation, because sir, convertible preference shares या convertible debentures are such, which are going to be converted into equity shares, in future, तो आज नहीं तो कल, यह equity shares पे बदलने वाले हैंस, hence, इसलिए आप अरे एक मिनिट, यह कहां लिख दिया मैंने, यहां लिखना दो, convertible का मतलब होता है, convertible का मतलब होता है, that they will be converted into equity share, either today or tomorrow, but in future, they are definitely going to be converted, यहनिया आज नहीं तो कल, equity इससे जनम लेने वाली है, इसलिए, non-convertible को यहां पर लिया गया, convertible को नहीं, because they are never converted, they are never converted, into equity, समझ मैं है, why non-convertible only, yes, very good, यह चलुँ मैं आगे, यह तो बात है, इस तो पब्लिक कमपनी, what about private company, यहां पर प्रिफरेंशियर क्यों नहीं दिया सर, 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 सुनू न, हलो, सर, यहां पर, न, point number A में उन्होंने बोला था कि अगर आपने equity share list नहीं किया, तो, सर, यह point यहां क्यों नहीं लिखे, यहां पर equity share और प्रिफरेंशियर वाले point क्यों नहीं लिखे, यहां पर, सर, सुनू न, बताइए न, सर, यहां पर private companies के case में, आपने, जैसे देखो, मैं आपको उताता हूँ, public company case में आपने क्या लिखा, सर, आपने लिखा कि equity share issue किये होंगे, तो नहीं, और बाद मलब आप listed हो, ऐसा आपने बोला, ठीक है, बाद में आपने कहा कि अगर preference share डाला है, और अगर वो convertible है, तो भी आप listed हो, अगर आपने un convertible डाला और private placement से डाला, तो ही आप unlisted में आओगे, तो यहां equity share और preference share का जिकर private company में क्यों नहीं किया है, because a private company cannot, a private company cannot ask for money, they cannot get their, you know, they are prohibited from inviting money from the public, आपने अगर section 2 clause 68 को ध्यान से पढ़ा है, तो उसके अंदर लिखा है that private company, they are prohibited, they are prohibited from inviting public to invest into their securities, you can't, you can't ask others to invest into your company by buying your shares, आप अपने debt securities ले सकते हो, because debt securities is like loan, loan लेने देने में आपको तकलिफ नहीं है, लेकिन अगर आप company private company हो, तो आपको shares आप list नहीं करवा सकते, इसलिए आपे shares वर्ड आया ही नहीं है, ना equity ना preference, यापे केवल क्या देखेंगे आप, आप देखेंगे कि क्या private company अपने debt securities को list करवा रही है, तो यह amendment आने से पहले, यह एक अपरिल 2021 से पहले, situation यह थी, यह amendment आने से पहले, अब private company जिसके debt securities listed थे, आप उसको listed company कहते थे, मैं खुद उसको listed company कहता था, मैंने आप लोगो foundation में भी यह tricky question पूचा है, अब मैं यह question नहीं नहीं पूच सकता, मुझे इतना दुख हो रहा है कि यार मैं, ऐता surprising question पूच सकता था, जिदना shocking था यार, अब मैं नहीं पूच पाऊंगा, why, because it has been amended, because it has been amended, if you are a private company, अगर आपने अपना debt security, अपना debt security, अगर private placement के through, list करवाया है, तो भी आपको मैं unlisted company ही कहूँगा, unlisted company कहूँगा, यह है point number two, समझ में आया, यह है point number two, बड़ा दुख हुआ अमरे को, पहले ता मज़ा आता था, मैं ता game लेता था, बड़े-बड़े teachers का मुझे call आता था, hello, other sir, यह कैसे आपने किया, और अब मुझे कोई नहीं पूछेगा, क्यूंकि मैं बोली नहीं पाऊंगा यह सब, चलो कोई नहीं, कुछ और धुड़ना पड़ेगा, धुड़न लोंगा वै, यह भी मैं आपको पढ़ाने वाला हूँ, prospectus and issue of securities में, तो आपको यह chapter 3 में आपको मेरे को याद दिलाने, मैं आपको पढ़ाऊंगा, आपको याद दिलाने की भी ज़रूरत नहीं, आपको section 23 पढ़ाऊंगा, और तब आपको समझ में आएगा, अभी आपको मैं बताऊंगा, तो आपको समझ में नहीं आएगा, अभी मैं आपको try भी करूँगा, तो समझ में आएगा, आपको section 23 तक रुपना पड़ेगा, and recognized stock exchange के अलावा भी जो stock exchange रहते हैं, वहाँ पे अगर आप listed है, तो भी आपको यहाँ पे आप normally not listed ही बोलेंगे, ठीक है, so public companies which are not listed their equity shares on a recognized stock exchange, but whose equity shares are listed on stock exchange, यहने आप recognized stock exchange में नहीं, लेकिन normal unrecognized stock exchange में अगर आपके shares है, इक्विटी shares है, तो आपको मैं listed company नहीं कहूंगा, listed company कहलाने के लिए, recognized stock exchange में ही आपके shares listed होने चीए, unrecognized stock exchange में shares list करके, आप listed नहीं बन सकते, पहले क्याता ना, पहले यहाँ पे लिखाता था, any of the securities on any of the recognized stock exchange, यहाँ पे लिखाता थे, तो लोगों ने क्या किया, इसको इजद देना बन कर दिया, और बहुत अलग-अलग stock exchange में अपने equity share list करने लग गया है, just to be called as listed company, इसलिए यह point आया, कि अगर आप public company हो, और you have not listed your equity shares on any recognized stock exchange, but your equity shares are listed on stock exchange in a jurisdiction as specified in 23 subsection 3, then still you will not be called as, you will still not be called as listed company, अभी भी आप unlisted ही कहला, यह मैं जब आपको आपे आउँगा, तब आपको आपको आँपे समझेगा, section 23 के अंदर ही समझेगा, अभी आपको मैं कितना भी कोशिश करूँ, आपको नहीं समझेगा, अभी नहीं समझेगा, section 23 जब मैं आपको आउँगा ना तब उसमें समझेगा, अरे super power कमनी हो गया बेटा, अभी देखो, मैं आपको मेरा schedule बताता हूँ, अब आज मेरे में class लेने का 10% भी ताकत नहीं था, तुबह मैं 10 to 11 पहले पढ़ाया, मैंने 12, 20 से almost 150 के उपर ही गया था, चलो 150 तक पढ़ाया, फिर उसके बाद मैंने 4, 15 से almost 6, 15 तक पढ़ाया, फिर उसके बाद मैं अभी 7, 30 से पढ़ा रहा, तो दिस इस वान आवर, इस वान पाइं पाइं आवर, इस दू आवर, और अगेर वन आवर, इमाजिन दो चार साड़े पर अल्मोस्ट साड़े पार्च फ्लस घंटे और इसके लवाब बीच में जो भी टाइम बचता है आई नीड टू प्रिपेर, तो इतना एग्जास्टिंग दिन और इत रिक्वाइर से लॉट अफ एनर्जी आपको लगता हो का सर्थ दिन में चार पाज गंटे पढ़ा दिया कौन सी बड़ी बात है हम लोग तो दिन में आट आट गंटे पढ़ते हैं बैटके सुनना पढ़ने में उतना एनर्जी नह आने में लगता हूं और होता है होता है कोई दीरे दीरे आप लोग मेरे साथ देते रहो आदत हो जाएगी मेरे को पढ़ा लूंगा डोंट वारी और कल यहीं होने अच्छा हां कल से आदा कल कलम लोग क्लास नहीं ले पाएंगे बिकॉस कल मैं 5 15 से 7 15 तक कंटिनियूस क्ला क्लास नहीं हो पाएंगा कल अपना क्लास नहीं हो पाएंगा मैं यहीं बता रहा हूं कि अना कल क्लास नहीं हो पाएंगा कल ओफ रहेगा पर सो मैं लूंगा अप क्लास कि अच्छा कि ऐसा था कि विवेक भाई ओ अब समझा मैं सॉरी मैं बैड कि मैं बैड मैं बैड अभी शेक सरोज कैसे वाई कल का दिखला कल का छुट्टी है हाँ अरे यह सो स्वीट अफ्या अरे मैं गलत समझ ले में को लगा उसके बोला लॉमेंड का पावर किदर है ऐसा खुद को बोश्ट करूंगा वैं अधा यह अधिक अमेंड मेंड मेंड किदर गया चलो यह कमेंड मेंड मेंड आया बस ए एक क्लॉज 85 में अमेंड ऐंड में आया है और यह पूरा hmm नूली इंसर्टड है 85 पड़ाये करा मैंने आपको अभी तब 85 नहीं पड़ाया ना जो हो पड़ा सब्सक्राइए हैं यह वह पड़ाओं का अमेंड भी सब को अब लुग कर दा हुए भड़ो मने अभी आपको बता दिया और तीक यह मैंने आपको पढ़ा दिया देखो आपके यह पहला अमेंड्मेंट था तीक है प्रॉआइड लिस्टेट यह पूरा का पूरा यह प्रोव को मैंने आपको पढ़ा दिया ठीक है यह अभी ज़स्ट पढ़ाया यह सेकेंड अमेंडमेंट में यह मैं आपको अभी तख क्लॉस 85 पढ़ाया नहीं जब क्लॉस 85 पढ़ाया तब मैं आपको यह पूरा अमेंडेट पढ़ा दूंगा स्मॉल कंपनी का यह बहुत अच्छा क्लास रहेगा फिर आते हैं हां और यह मैंने पूरा रूल आपको पढ़ा दिया यह जो अमेंडेट रूल है मैंने अभी आपको पूरा पढ़ाया कि कौन से क आपको पढ़ा दिया तो चैप्टर नमबर पन के सारे अमेंडमेंट्स कवर होगा मैं अमेंडेट नोट्स आपको शेर कर दूंगा यह मैंने पढ़ा दिया चैप्टर टू के अमेंडमेंड्मेंड जब हम चैप्टर टू पढ़ेंगे तब आपको अमेंडेडी मैं पढ़ यह पिर क्या था पब्लिक कंपन गयुद्ध रिलेटेट युजए ऑफ केया तोक्ला पीoking तुक्ट कि था यू य। related party था ना related party वाकिभी है हमारा अब related party पकड़ेंगे है फ़ीक है what do you mean by relate इसके पहले register तक हमने पढ़ो था मैंने आपको register के बारे में कल बहुत information दी थी अब मैं आज आपको related party कौन होते हैं जार यह जो related party और Relatives है लई अब आप लोग को मैं बता दू यह इतना नाक में दम करते है भाई और यह ऐसे मैं बता रहा हूं यह हमारे घरों में हमारे शादियों में functions में हमारे पढ़ाई को लेकर हमारे एज को लेकर हमारे वेट को लेकर हमारे color को लेकर हमारे education को लेकर हमारे दसवी के marks 11 के marks 12 अरे जिंदगी में किसी चीज से लोग satisfied नहीं रहते हैं हम चीज में आके इनको अपनी special टिपनी देनी रहती और यह नाक में दम करकर रखते हैं related party इतना ही नहीं यहां पर रुखते नहीं यह लोग बहुत डेंजर हैं अब यह लोग आकर companies act में income tax act में लोग हमको परिशान करते हैं कैसे करूं यह related party आप लोगों को companies act में भी आकर परिशान करने वाले आईए देखते हैं कि related party के लिए कौन-कौन आता है company के लिए related party मुला वू अल आर रिलेटेड़ पार्टी ओर अ इस यह लोग के अंदर का गुस्सा वार आ रहा है अगया तो लोग गुस्सा वार हा रहा है प्र लिए चलु सर as per section 2 clause 76 related party with reference to a company means a director or his relative यह आपको लिखना start करना है side by side ठीक है यह लिखना पड़ेगा section 2 clause 72 76 महीं मैंसे जा 72 को वाला है related party तो who all will be related party for a company sir company के सारे के सारे directors और उनके relatives company के सारे directors और directors के relatives यह अगर say for example ABC limited में हिरल इस डारेक्टर ABC limited में हिरल इस डारेक्टर तो हिरल की मम्मी पपा भाई बेहन पती पत्नी बेटा बेटी अब यह तो है नहीं लेकिन जब भी आएंगे जब भी बनेंगे वो भी related party में रहेंगे entire family and entire list of relatives entire list of relatives of a director will also be a related party for a company relatives के definition में कौन कौन आता है थोड़ा सबर करो न बेटा अगला मैं वहीं पढ़ाने वाला हूं 77 में relatives कौन है यह वही लोगे जो आपके result पूछने आते हैं आपसे क्या हो गया just give me one second न कुछ चली नहीं रहा है discard discard pen चलना बंद हो जाता है अब क्या बोलेंगे अब चल रहा है तो relative यह मैं आपको पढ़ाने वाला हूं तो घाई मत करो मैं बताओंगा सब relative ठीक है so director or his relatives ठीक है फिर key managerial personnel और relative की managerial personnel और relatives की managerial personnel में कौन आता है जल्दे लिए बोलो जल्दे लिए बोलो जल्दे लिए मैं नहीं कुछ सुन रहा नहीं अब भी क्या भी बीना cheating करे फटा फट बोलो बीना cheating करे इदर उदर बीना दे के जल्दी से बताओ की managerial personnel में कौन कौन आता है CEO, managing director, manager CS of the company, CFO of the company whole time director of the company any other director specified in this behalf or any other director and we prescribed by the law nothing has been prescribed by the law और इनके relatives ये लोग भी आपके company के लिए related party बन जाते है फिर आते है third firm, sir firm partnership firm firm in which a director, manager or his relative is a partner firm in which a director or manager or his relative are partners sir नहीं समझाओ, मैं समझाता हूँ say for example, ABC Limited heerl is a director of ABC Limited heerl is a director of ABC Limited so heerl बन गे, related party heerl के relatives बन गया, related party correct, heerl is also a CEO of the company तो फिर से being a KMP she again became a related party इस company में Chris भी है Chris is the CFO of the company he also became a because he's a KMP he also became a related party करेंए Chris के पापा काने पापा का ओपाटनर्रिप फरम है हमारे CFO के पिता जी का पाटनर्रिप फरम है उनके partnership firm के partner है Mr. X, अब ध्यान से सुनो एक केस, क्रिश हमारे company का CFO है, मतलब KMP है, तो क्रिश तो related party है, क्रिश के पापा KMP के relative है, तो वो भी related party है, क्रिश के पापा का एक partnership firm है, उस partnership firm में Mr. X, उनके partner है, मुझे बताईए, यह partnership firm और Mr. X, क्या यह लोग भी related party में आएंगे या नहीं आएंगे, सोच समझ के बताना, तो समझ के बताना, क्या यह partnership firm हमारे company के लिए related party है, answer is yes, a firm in which a director, manager or relative is a partner, ठीक है, तो मैंने यह आपर assume कि क्रिश is also a director of the company, अगर आप बोलो कि नहीं sir, क्रिश is not a director of the company, then यह partnership firm will not be a related party, सुरो मेरी बात, अगर आप बोलोगे कि sir, क्रिश is neither the director nor the manager of the company, फिर in this case the partnership firm is not a related party, समझ में आ रहा है क्या, यहाँ पर director manager लिखा है, के एंपी लिखा है क्या है, यहाँ पर, यह एंपी लिखा है क्या, blood relation पीटा relative में पढ़ाओंगा, रुको अभी अभी तो party शुरू ही, अभी तो देखो कैसा confuse करता हूँ आप लोग को, इतने confusing question में पूछने वाला हूँ आपको इस पे, आप, you better give your 100% in this concept, जल्दी बताओ, क्या यहाँ पर के एंपी लिखा है, point number 4 में, नहीं, तो क्या, CS of the company, अगर उसका एक partnership firm है, CS of the company का partnership firm है, तो क्या वो partnership firm आपका related party होगा, answer is no, answer is no, पेटाई इस पे बहुत tricky question बन सकते हैं, तो ध्यान से देखवा, इस पे बहुत tricky question बन सकते हैं, ठीक है, पेन आता था, पेन चला गया, पता नहीं कहा, पेन आता था पहले या, इसमें शायद, ठीक है, फिर आता है, प्राइवेट कमपनी, ठीक है, फिर आता है, प्राइवेट कमपनी, अब यह भी इंपॉर्टेंट है, प्राइवेट कमपनी, इन विज, डायरेक्टर और मैनेजर और इस रिलेटिव, डायरेक्टर, मैनेजर, और इस रिलेटिव, इस रिलेटिव, इस अ मेंबर, और और डायरेक्टर, अब देखो यह वाला, नहीं बिड़ा, फोर्ट वाले केस में, ओनली प्राइवेट कमपनी, पबलिक कमपनी का केस, फिफ्ट वाला, वो मैं आपको बात में बताओंगा, Now, say for example, there is a company iSpice Limited, say for example, there is a company iSpice Limited, एक काम करते है, रुको, बाइच है, iSpice Limited, ठीक है, इसके अंदर Mr. Umang is a manager, त्र मैनेजर ठीके, उमं के पापा का अउमं के पापा का एक प्राइवेट कंपणी ए आइज जायेंट प्राइवेट लिमेसेटड क्या आइज लिमेटड और ये रिलेटेड पार्टी हुए किते? सोच समझके बताना आर दे रिलेटेड पार्टी आइस पाइस लिमिटेड और आइस जाएंट लिमिटेड अलब इसके पापा जोई है इसा मेंबर और आइस जाएंट प्राइब लिमिटेड बोलो जल्दी बताओ सोच के बताओ अब प्राइबेट कमपनी त्सक्राइब असस्या इन आइस प्राइबट लिमिटेड जिसमें आपके कमपनी आइस पाइस लिमिटेड के मैंजर के रिलेट्व manager के relative अगर member है तो वो related party है hence there is a related party relationship between the companies कितने लोग को इपॉइंट समझा ज़रा बता न ऐसी private company जिसमें आपके company के director, manager या relative either member है या director है तो ऐसी private company को आप क्या कहेंगे related party जा कहेंगे आप related मैं बोल रहा हूं अभी तो confusion चालो भी नहीं बिटा अभी तो देखो आप अभी तो ऐसा confusion आएगा अभी तो मैं इसे ही सवाल पूछ रहा हूं अभी आएगा ना विटा देखो तो सही कि एक सेकेड़ ना कि एरेजर भी सस्ते के जैसे काम कर रहा है कि मैंने पैसे नहीं दियो इसको पूरे चलो कैसा है ना अभी आप लोग का रिजर्ट लगने का है तो आप लोग को पढ़ाई करने में उत्ता इंट्रेस्ट नहीं आ रहा है जब आपका रिजर्ट लग जाएगा और आपको पता रहा रहा है कि कुछ दिनों में इसकी एक्जाम देनी है तो पर सीरियसनेस आता है अब आते बाद पॉब्लिक कमपनी है एनी पॉब्लिक कमपनी ध्यान से दिखना इन विच यह डिरेक्टर, मैनेजर इस अ डिरेक्टर and holds along with his relatives more than 2% of the paid up share capital, public company in which your director and manager is a director and holds along with relatives, along with relatives इतना बोले, 2% more than 2% of its paid up share capital, so मैं करूंगा more than equal to 2% of paid up share capital, अब यह समझने के लिए थोड़ा और आप लोगो दिमाग लगाना पड़े, अब आपको थोड़ा दिमाग लगाना पड़े, ठीक है, एक्जाम्पल की मैं देने की कोशिश खर्णा हूँ, ठीक है, say for example, Ice Spice Limited, इसके अंदर, Mr. Vivek, is a direct, there is one more company, Ice Giant Limited, it's also public company, देखरो, public company, private, private, नहीं है, ठीक है, now what happened is, हम warm up कर रहे विटा, ज्यादा दिल पर मतलो, इसलिए मैं chapter 1, इतना slow पड़ा रहा हूँ, हम warm up कर रहे, तो जितना समझ में आ रहा है, उस अब आपके लिए additional है, यह सब हमारे additional चल रहा है, हम आपके लोग, ठीक है, सुना हम, आपके लोग, ठीक है, सुना हम, आपके लोग, आपके लोग, ठीक है, तो आपके लोग, ठीक है, अब हम आपके लोग, ठीक है, now what happens is, Mr. Vivek, is a director, in Ice Giant Limited as well, ठीक है, and along with relative, for example, इस इन के, plus father of Mr. Vivek, in दोनों के पास, मिल के, 1.5% of paid up share capital है, now you tell me, what is the relation between Ice Spice Limited and Ice Giant Limited, what will be the relation between Ice Spice Limited and Ice Giant Limited, बेटा, ये सारी बाते आपको पता चलेगी, don't worry, अब आप CA Inter में आगे हो, ये सारी बाते में डिटेल में आपको पढ़ाने वाला हो, और डारेक्टर्स के रिलेटेड जो आप सवाल बूचरों, आपको CA final में clear होगा, maximum number of directorships allowed, उसके अंदर, ठीक है, 1.5 के जगा, 3.5 होता, तो क्या आपका आंसर चेंज होता? क्या आपका आंसर चेंज होता? अगर ये 1.5 के जगा, 3.5 परसेंट होता तो? बता देंगे बिटा, येस, now they are related party. Now they are related party. सर वाइ, a public company in which a director along with his relative holds more than 2% of paid up share capital, such public company will be your related party. such public company will be your related party. समझ में आया? ये सारे सवाल पूछने वालों मैं आपसे, ठीक है, मिटा दू? मिटा दू क्या? हाँ, very good, चलो, ठीक है. मिटा रहा हूँ, अभी के लिए, बाद में में दुबारा आप लोगों से पूछने वालों, ठीक है, सारे सवाल में दुबारा पूछने वालों, बाद में मत बोलना की सर, अरे सर, अरे सर, अरे सर, बाद में मत बोलना में रुखो, ये ऐसे क्यों हो रहा है, मतलब मिटना चाहिए न, फटा फट, ये मिटता नहीं है, चल देज, कभी कुछ अल्टरनेट्वी सोचना पड़े है, अब आते हैं, अब आते हैं, नेक्ष्ट पैंट पे, ये देखो, यतार्थ बोलता है, मेरा एरेजर ले लो, नहां से आते हैं एलो, क्यों इतने डेंजर लोग होते, अब ये वाला तो बहुत ही जबर्दस्त है, Point No. 6, Any body corporate, any body corporate whose board of directors, managing director or manager are accustomed to act as per advice, direction or instructions issued by any director or manager of our company. कि इनी डारेक्टर मैनेजर आपर कंपनी ना से फर एक्जाम्पल कैसे कैसे एक मिनिट बताना विटा क्या करू इसको मैं कि इसको कि तुब बुढ़ रहा हो कि इताद बुढ़ रहा है सबसे अच्छा स्टोक इरेजर होता है कि नहीं नहीं वन नोट पर उसको स्टिक्की से हटा कर यह तो मैंने करा ना विटा सबसे अच्छा स्टोक इरेजर होता है वो मैंने कर लिया में लोगा कुछ और ऑप्शन है कि उसमें हाँ वो देखा मैंने एरेजर के नीचे यहां पर स्मॉल मीडियम लार्ज का ऑप्शन है बड़ यह क्या होता है ना स्टोक इरेजर का मतलब बताता हूं मैं आपको अगर यह मैंने लाइन निकाली है सबसूज यह मैंने लाइन निकाली है मैं अगर यहां एक जगा पर भी इरेजर ले लिया अब मैं यहां लाइन मारूंगा ना सिक उत्ता ही मिटता है मुझे पूरा लाइन ऐसे एक एक जाके मिटाना पड़ता है तो ज्यादा टाइम इसलिए मैं इसको स्ट्रोक इरेजर पर रख देता हूँ मैं इरेजर के नीचे देखा ना वेटा यह क्या चूज इरेजर स्मॉल मीडियम लार्ज और क्या इसमें इसके नीचे क्या है अब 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 मैं आ रहा हूं आगे अब यह वाला ज़रा खतरना के एक्स्प्लेंड करने के लिए एक बार ज़रा सुनो क्यात अर्ट ईक्राइब क्या शेजरो nah what happens is a company यह हमारा कंपदय है I Spice limited danται के अब़िबंड शायर external ट्यक्ट्रह करें उन्हाहइं इस ई τι बहुत ज्यादा टैलेंटेड डिरेक्टर अब ढ़ाइक्टर इस करीश का दोरा कि कमपणी चलाने मुण इशा बोले कि तर मेरी उमर ही 20 साल की है अब क्या बात कर रहे हो इशा के पास 20 यह का experience एक company चलाने का इशा के एक फ्रेंड है भावना उसका company चलाने का experience zero है तो नेच्छरल सी बात है कि भावना अपने सारे decisions इशा से पूछ के लेती है तो इशा के कहने पे भावना opened a company by the name of ice hill to limited एक small company बट इस company के सारे decisions इशा के advice direction और instruction से होते है इशा ने का यह करने का तो भावना वो ही करेगी अपने company now what is the relation between ice chill to limited and ice spice limited so the law says that they became related party they become related party because it is the company जिसके director managing director या manager is accustomed to act as per advice direction or instruction given by our director or manager given by our director or manager इसलिए इन दिस केस बोद दे कंपनीज आर रिलेटेड पार्टीज ना इसी को उल्टा करके देख लो अभी आप ice spice limited के लिए देख रहे थे अब आप ice chill to limited के लिए देखो आप ice chill to limited के लिए देखो यू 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 और कंपनी इस आइस चिल्टू लिमिटेड इस चिल्टू लिमिटेड इस कंपनी की डाइरेक्टर है भावना भावना एकदम नहीं है मार्केट में उसको कंपनी चलाने का experience नहीं है तो भावना अपने सारे decisions इशा से पूछ कर लेती है इशा कौन है इशा इस आइस डाइरेक्टर इशा इस डाइरेक्टर इशा इस डाइरेक्टर और i-spice limited now what is the relation between ice chill to limited and ice spice limited again the answer will be related party related क्यों कैसे उसके लिए है point number seven any person on whose advice direction और instruction और डाइरेक्टर और manager is accustomed to act यहनि किसी और इंसान के बोलने पर हमारे company के डाइरेक्टर नाचते होंगे तो हमारी company और उस company में related party का relation है यहनि they are complimentary to one another point number six and point number seven are complimentary to one another समझ में आया point number six or point number seven समझ में आया कैसे they are complimentary to one another got it तो यह दोनों point में लिख देता हूं अगर अगर आप लोली करोगे तो यह ज्यादा मिटाता है और अगर आप पास्ट करोगे तो भूल जाता है कि मुझे क्या-क्या मिटाना था समझेगे तुम अगर आप लो करेंगे तो इसको सब याद रहता है कि मुझे क्या करना है लेकिन अगर आपने पास्ट कर दिया तो उसको भूल जाता है कि मुझे किसको किसको उडाना था ऐसा है चलो पॉइंट नंबर सिक्स मैंने लिख दिया था पॉइंट नंबर सेवन में लिख देता हूँ जो कॉम्प्लिमेंटरी पॉइंट है क्या पॉइंट है एनी पर्सन on whose advice direction or instruction a director manager is accustomed to our director or manager are accustomed to act so in that case this person will also become a related party to us this person will also become a related party to us फिर आता है point number eight anybody corporate अब यहां पर ध्यान देना ही tricky होता है यहां पर trickiness आ रहा है any body corporate अब यह वाला important देख लो इसमें तीन पॉइंट है ध्यान से देखो which is a holding subsidiary or associate company of such company is a subsidiary of a holding company to which it is also subsidiary यह इसको आप sister concern कहते है sister concern on having investing company or a venturer of the company now let us understand this say for example a limited holds 80 percent voting power in b limited what is the relation between a limited and b limited a limited becomes a holding company whereas b limited become the subsidiary यह यादन आपको 00.00 से 19.99 then 20.00 से 50.00 50.01 से लेके 100.00 नो रिलेशन यहां पर कहा है associate और यहां पर कहा है holding and subsidiary so any company which is a holding company और a subsidiary company और an associate company of your company इन सब companies के साथ आपका related party का रिष्टा रहेगा holding आ गया subsidiary आ गया associate आ गया अब एक case देखते हैं a limited holds 100% in b limited as well as c limited now what is the relation between a limited and b limited it's of holding and subsidiary so यह दोनो related party हो गया एक दूसरे के correct correct 46 and 87 what is the relation between a limited and c limited they are holding and subsidiary तो यह लोग भी related party हो गया एक दूसरे के correct यह मैंने आप पड़ा दिया आपको point number a now what is the relation between b limited and c limited अब बता what is the relation between b limited and c limited sir इन लोगों को भी related party का जाएगा subsidiary of a company to which it is also subsidiary या लिगा है subsidiary of a holding company to which it is also subsidiary इसको होते हैं fellow subsidiary या sister concern आप जिस holding company के subsidiary हो उसी holding company की कोई और अगर subsidiary है तो इन दोनों subsidiaries का एक दूसरे के साथ related party वाला relation बन जाता है कि समझ में आया कि समझ में आ रहा है यह अला point last investing company और venture company say for example आप एक आइसपाइस लिमिटेड ओके यह आइस्क्रीम बनाती है कि यहां पर आपको पैसों की जरुवत पड़ी तो आपने क्या किया आपने सॉफ्ट बैंक से सीड मनी लिया जिसको बोलते वेंचर फंड इन इस केस सॉफ्ट बैंक और आपके बीच में भी रिलेटेड पार्टी का रिलेशन बन जाएगा विकास दोनों ने आपको पेमेंट किया है पैसा दिया है आप में इन्वेस्ट किया है इसको बोलते हैं वेंचरिंग कंपनी या या इन्वेस्ट्म कंपनी फो फर देशन पर्फिल अब इस लोग इंवेस्टीं पर्संट होना चाहिए in clause 8 shall not apply with respect to section 188 to a private company ये एक private company को ये दिया है कि आपके अंदर ये वाला point apply नहीं हो इस विल नाट अप्लाय तो exempt कौन exempt है प्राइवेट कमपनी को ये सारे रूल सब्लाय नहीं उनको benefit दिया रहा है कि आप जाओ आप दूसरे कंपनी की holding subsidiary associate company बनो या आप फेलो subsidiary बन जाओ या इन्वेस्टिंग कंपनी बन जाओ कोई दिक्कत नहीं है कोई दिक्कत नहीं है आप कोई अप्लाय नहीं होगा इन फाट आए फैसी पॉब्लीक कंपनी को भी ये अप्लाय नहीं होता ये रिखो आए फैसी पॉब्लीक कंपनी को भी ये रूल अप्लाय नहीं होता चलart ऑब कर दिक्से अप्लाय को अन्वेस्टैक्था आसने में होगा एसी पर रूल चैनलड सिफेक नहीं होता पर में जाओ भी ये आप को ब pääन भी खोलाय उन्हें का ए ये चल्फालश का करता हूं इससे पहले में point number 9 लिख लेता हूं स्थीक है point number 9 लिक लेता हूं other as may be prescribed other prescribed और क्या prescribed वह भी लिखता हॉए पहले इसके 3 लिख देता हूं holding subsidiary और associate company फेलो subsidiary कै यहां फेलो सब्सेडियरी जिसको आप sister concern भी कह सकते हो sister concern and last investing company इंवेस्टिंग कमपनी फिर पॉइंट नम्बर नाइन अधर में आता है डायरेक्टर के एंपी और रिलेटिव और फोल्डिंग कमपनी अब लोगों ने इसका फाइदा उठाने लगे थे लोग देखो मैं आपको बताता हूं कैसे आप एक कमपनी बना रहे हो ABC लिमिटेड आप उसके डायरेक्टर तो आप और आपकी कमपनी क्या होगा है रिलेटिड पार्टी बड़ाबर पॉइंट नम्बर वन पॉइंट नम्बर वन आप रिलेटिड पार्टी होगा है सब क्लॉस वन ठीक है लेगिन से पर एक्जामपल आप ABC लिमिटेड बना रहे हो आप उसमें डायरेक्टर दूँँए आपने क्या क्या ABC लिमिटेड का एक सबसीडियरी कमपनी बनाया है PQR लिमिटेड और पूरा का पूरा जाके पढ़ो ये पूरा पॉइंट नम्बर वन से लेके पढ़ो आप देखो अना पॉइंट नम भीजार भरा जांता नम्सक्राइं आप क्या क्या किलमिटेड दून के बताओ दिरेक्टर और ये चलीटिब नव वाय बेकहोई भाई-दिया ये ज machstी के लोम लिमिटेड यहां पे लेक्टर और ऑने कॉराइं बनेख में आपने भसे बाडी कॉर्परेट एड़िएज डिरेक्ट्सिंट की कोई बात ही नहीं है तो यहां पर क्या हो रहा था का डिरेक्टर सबसंटिरी कॉमपणी के लिए कुछ बेथेड पाटी नहीं आ रहा था और यहां पर लोग जोल कर रहे variants इसीलिए Point No.9 के अंदर CentralDIO में कहा कि If You are a director ध्यान से देखवा यहां पे क्या लिखा है parts कि We are a director other than independent लेक्तर अगर आप डा aiming के Prestre क्प हो हों वेल्डिंग कंपनी के अगर आप डा डाइक्टर के एंपी या और रृयलेटिव हो हो वोलडिंग कंपनी के तो सब्सीड़ी कंपनी के लिए आप रिलेटेड पार्टी हो जाते हो कहा है झाल भी ढीडिंट्य पर्टी औक ट्रण ने विम भी टिश सब्स्थमниंग करें पार्टी सब्सक्राइब करें कि अधिया है कि इसका एक हमारे गुजरात में गिप्ट सिटी बना हुआ है ना तो यह है हमारे नौ पॉइंट अब मैं क्या करता हूं आप लोगों देता हूं यह पूरे नाइन पॉइंट आपको पढ़ने और कल मैं इसके उपर ट्रिकी क्वेश्चन पूछूंगा और मैं देखूंगा आप लोग उसको सौरी कल तो हमारा क्लास नहीं है दे आफ्टर च्रूच बीच प्रटमितन अरब बीच प्रट्ट्रू फ्या अथे क्या priorिवट ऎज आफ डूवब्ल bucks हमारे आपको भूब मैं प्रूच अरश नहीं है दो उसके ले विधार और क्या क्यूः है . कमपनी में आपको बदा रtes कंपपनी पर entire section apply नहीं होता section 2 clause apply ही नहीं होता यह वाला मुझे नहीं होता private company यह private company पे भी apply नहीं होता और एक IFSC public company पे भी apply नहीं होता है दोनों companies exempt है इसले इस question में आप ideally होने चाहीत अरो पार्ट नहीं होता है उधर विकास अफ़ड़ गहले पार्ट नहीं होता है why because of the exception इसको आप एक बार गो तुरू करो इसको आप एक बार गो तुरू करो और पिर अगर नहीं समझ में आता तो डे आप्टर तुमारो आप मुझे बोलना मैं आपको दुबारा ही एक्स्पेन कर दूंगा आपका आज का हुवग ही है इसको वापस आपको दो तीन बार गो तुरू करना है और आपको थोड़े से एक्जांपल के साथ इसको प्रैक्टिस करना है फिर परसो में डारेक्ली आपको इसकी इसके फिर क्वेश्चन्स हम लोग करेंगे परसो तो आज के लिए पस इतना है अगर आप लोगों को पसंद आ रही है तो प्लीज लाइक करना मत भूलिए कमेंड करना मत भूलिए शेयर करना मत भूलिए आई तुमोरो तो कल आपको रिवाइस करने का टाइम मिलेगा अब हम मिलेंगे डायरेक्ली ट्वेंटी एथ को तब तक के लिए टाटा बाई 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 गॉट ब्लेस्वी लॉट्स अफ लव टेक केर